Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 1 सितंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का 1 ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस 1 ईयर मेंबरशिप प्लान के लिए जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, SSC, railway, state, PCS, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, जिसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Aditya L one, India's first space based observatory to study which celestial body will be launched on September second. किस खगोलीय पिंड का अध्ययन करने वाली भारत की पहली अंतरिक्ष आधारित वेधशाला आदित्य एल वन दो सितंबर को लॉन्च की जाएगी? ऑप्शंस देख लेते हैं, सन, मार्स, वीनस या फिर जुपिटर। तो उम्मीद है आप में से सभी एस्पिरेंट्स इसका आंसर जानते होंगे। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप कमेंट कीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए। Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। The Indian Air Force contingent is taking part in which biennial multilateral tri-service exercise in Egypt? भारतीय वायुसेना मिस्र में किस द्विवार्षिक बहुपक्षीय त्रिसेवा अभ्यास में भाग ले रही है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23। आपको जानना चाहिए कि इंडियन एयरफोर्स कंटिंजेंट यानी कि भारतीय वायुसेना का दल कायरो वेस्ट एयरबेस जो कि इजिप्ट में है, यहाँ के लिए रवाना हो चुका है, क्योंकि कायरो में एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 27 अगस्त से 16 सितंबर 2023 के बीच आयोजित की जा रही है। आपको बता दें, एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 ये एक biennial multilateral tri service exercise है। पहली बार इंडियन एयरफोर्स इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। इंडियन एयरफोर्स के अलावा United States of America, Saudi Arabia, Greece and Qatar, इनके जो एयरफोर्स हैं वो भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। भारत की ओर से 5 MiG twenty nine, two I L seven eight, two C one three zero and two C one seven aircraft participate कर रहे हैं। वहीं इंडियन एयरफोर्स की जो गरुड़ स्पेशल फोर्सेस हैं वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं।
Which automotive manufacturer developed the BS6 stage second electrified flex fuel vehicle prototype? किस ऑटोमोटिव निर्माता ने BS6 stage second electrified flex fuel vehicle prototype विकसित किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है टोयोटा किर्लोस्कर मोटर। आपको जानना चाहिए कि Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari, इन्होंने नई दिल्ली में वर्ल्ड के first BS six stage second के प्रोटोटाइप को लॉन्च किया है। इसका नाम है इलेक्ट्रीफाइड फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल। इसे डेवलप किया है टोयोटा किर्लोस्कर मोटर ने। आपको बता दें, एक इलेक्ट्रीफाइड फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल यानी कि उसमें फ्लेक्सी फ्यूल इंजन और इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन दोनों ही तरह की जो है फीचर उसमें होते हैं। तो इससे क्या होता है, जो एथेनॉल यूज़ है वो काफ़ी बढ़ जाता है और जो फ्यूल एफिशिएंसी है वो भी बढ़ जाती है, क्योंकि जो व्हीकल है वो हाइब्रिड इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरह कार्य करता है, जिससे कि उसकी जो एफिशिएंसी है, फ्यूल एफिशिएंसी, वो thirty to fifty percent higher हो जाती है, क्योंकि फोर्टी टू सिक्सटी परसेंट वो जो है ईवी मोड पर चल सकता है with engine shut off. Toyota Kirloskar motor के M D and C E O Masakazu Yoshimura हैं। Which bank has announced its partnership with five badminton players Lakshya Sen, Satwik Sairaj Rankireddy, Chirag Shetty, Treesa Jolly and Gayatri Gopichand? किस बैंक ने पांच बैडमिंटन खिलाड़ियों लक्ष्य सेन, सात्विक साईराज रांकीरेड्डी, चिराग शेट्टी, त्रिशा जॉली और गायत्री गोपीचंद के साथ अपनी साझेदारी की घोषणा की? सही आंसर ऑप्शन ए है डीबीएस बैंक। जानिएगा डीबीएस बैंक इंडिया ने पांच बैडमिंटन प्लेयर्स के साथ अपनी पार्टनरशिप अनाउंस की है। इनका नाम है लक्ष्य सेन, सात्विक साईराज रांकीरेड्डी, चिराग शेट्टी, त्रिशा जॉली एंड गायत्री गोपीचंद। इस पार्टनरशिप के तहत जो डीबीएस बैंक है ये पूरे देश भर में जो है ऑडियंस से कनेक्ट होना चाहता है। ठीक है, तो एक तरह से ब्रांड एम्बेसडर अपना नियुक्त किया है इन पांचों बैडमिंटन प्लेयर्स को। डीबीएस बैंक की बात करते हैं तो Singaporean multinational banking and financial services corporation है ये। इसका हेडक्वार्टर्स मरीना बे डिस्ट्रिक्ट सिंगापुर में है। इसकी टैगलाइन है लिव मोर बैंकलेस। सुरजीत सोम इसके मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ हैं भारत में। और हाल ही का करंट अफेयर आपने देखा भी होगा, रजत वर्मा को भारत में जो इनकी इंस्टीट्यूशनल बैंकिंग है इसका मैनेजिंग डायरेक्टर एंड हेड नियुक्त किया गया है। Where was the third international conference on structural integrity ICONS 2023 inaugurated? संरचनात्मक अखंडता पर तीसरे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है ममल्लापुरम, तमिलनाडु। जानेगा third international conference on structural integrity ICONS 2023 इसे ममल्लापुरम तमिलनाडु में इनोग्रेट किया गया। इसका इनोग्रेशन डॉक्टर एन Kalaiselvi, जो कि डायरेक्टर जनरल हैं Council of Scientific Industrial Research and secretary हैं Department of Scientific and Industrial Research में। आर्कन्स 2023 को ऑर्गेनाइज किया गया Indira Gandhi Centre for Atomic Research Kalpakkam, Society for Failure Analysis, Indian Institute of Technology Madras, Indian Society for Non Destructive Testing Kalpakkam chapter, Indian Institute of Metals Kalpakkam chapter and Indian Structural Integrity Society के द्वारा। Who released a postage stamp in memory of Dadi Prakashmani, former chief of Brahma Kumaris? Brahma Kumaris की पूर्व प्रमुख दादी प्रकाशमणि की स्मृति में डाक टिकट किसके द्वारा जारी किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है द्रौपदी मुर्मू। जानेगा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने दादी प्रकाशमणि, जो कि ब्रह्म कुमारीज की फॉर्मर चीफ रह चुकी हैं, इनकी स्मृति में पोस्टेज स्टाम्प रिलीज किए हैं राष्ट्रपति भवन कल्चरल सेंटर में। आपको बता दें जो दादी प्रकाशमणि हैं, इन्होंने ब्रह्म कुमारी मूवमेंट को हेड किया। ब्रह्म कुमारी मूवमेंट वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि महिलाओं द्वारा चलाया जाता है। ये स्टैम्प रिलीज़ किया गया है Department of Post Ministry of Communication के माई स्टैम्प इनिशिएटिव के तहत, और इसके जरिए दादी प्रकाशमणि की सिक्सटीन्थ डेथ एनिवर्सरी है उसको स्मरण किया जा रहा है। ब्रह्म कुमारी जो है एक स्पिरिचुअल मूवमेंट है जो कि हैदराबाद सिंध पाकिस्तान से शुरू हुआ था during nineteen thirties. How many TB patients did the Indian Air Force pledge to support as part of the Nikshay Mitra scheme? भारतीय वायुसेना ने निक्षय मित्र योजना के तहत कितने टीबी रोगियों को सहायता देने के लिए प्रतिबद्धता व्यक्त की? सही आंसर ऑप्शन बी है 765। जानिएगा इंडियन एयरफोर्स ने एक प्रतिबद्धता जो है दर्शाई है कि हम निक्षय मित्र स्कीम के तहत 765 टीबी पेशेंट्स को सपोर्ट करेंगे। जो निक्षय मित्र है ये एक इनिशिएटिव है अंडर प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान। इसे Ministry of Health and Family Welfare द्वारा इंप्लीमेंट किया जा रहा है। इसका मकसद है 2025 तक भारत से टीबी को एलिमिनेट करना। ग्लोबली टारगेट क्या है 2030 तक, लेकिन हमारे भारत में टारगेट है 2025 तक टीबी को एलिमिनेट करना। आपको बता दें निक्षय मित्र स्कीम सबसे पहली बार 2018 में लॉन्च की गई थी। इसके तहत additional diagnostic, nutritional and vocational support दिया जाता है by elected representatives, corporates, organisations, NGOs and individuals, उन सभी को जो भी टीबी ट्रीटमेंट करा रहे हैं। Which scheme won the national award for e governance 2023 gold? किस योजना ने ई गवर्नेंस 2023 गोल्ड राष्ट्रीय पुरस्कार जीता? सही आंसर ऑप्शन सी है स्वामित्व। जानिएगा स्वामित्व यानी कि सर्वे ऑफ विलेजेस आबादी and mapping with improvised technology in village areas. ये जो स्कीम है मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज की, इसे national award for e governance 2023 gold दिया गया है for application of emerging technologies for providing citizen centric services.
ये अवार्ड इन्हें twenty six national conference on e governance के दौरान दिया गया, जिसे विकसित भारत एम्पावरिंग सिटीजन्स के थीम पर department of administrative reforms and public grievances government of India द्वारा इंदौर मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया। तो एक क्वेश्चन इसी में ये भी है कि twenty six national conference on e governance कहाँ आयोजित किया गया, तो इंदौर मध्य प्रदेश में। थीम क्या रहा? विकसित भारत एम्पावरिंग सिटीजन्स। स्वामित्व स्कीम की बात करें, अप्रैल चौबीस दो हज़ार बीस में लॉन्च किया गया था। इसका मकसद है जो भी प्रॉपर्टी ओनर्स हैं विलेज इनहेबिटेड एरिया में, उनको ओनरशिप प्रोवाइड की जाए by using latest drone and G I S technology, जिससे कि उनके लिए बैंक लोन लेना आसान हो जाए, क्योंकि उनके पास अब प्रॉपर्टी भी होगी कुछ दिखाने के लिए, है ना, और भी जो फाइनेंशियल बेनिफिट्स हैं उनका वो लाभ ले सकते हैं और जो भी लैंड रिलेटेड डिस्प्यूट्स होती है उनका सेटलमेंट किया जा सके। World Sanskrit day 2023 was celebrate on which day? विश्व संस्कृत दिवस 2023 किस दिन मनाया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है अगस्त थर्टी फर्स्ट। जानेगा वर्ल्ड संस्कृत डे ये श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है, यानी कि जो रक्षाबंधन का फेस्टिवल है उसी दिन ये मनाया जाता है। साथ ही इस दिन जो पाणिनि है, जो संस्कृत स्कॉलर एंड ग्रामेरियन रहे हैं, इनकी बर्थ एनिवर्सरी के उपलक्ष्य में भी मनाया जाता है। संस्कृत आप सभी जानते हैं मदर ऑफ ऑल लैंग्वेजेस इसको बोलते हैं, और इस बार 2023 में 31 अगस्त को वर्ल्ड संस्कृत डे मनाया गया है। देखिए जो अगस्त वाला क्वेश्चन है ना, ये स्पेसिफिकली इसमें अगस्त लिखा है, एक क्वेश्चन और देखेंगे हम, तो इन्हें अगस्त की ही PDF में इंक्लूड कर देंगे, ठीक है, ताकि SEPTEMBER में आपको ये अगस्त वाला करंट अफेयर ना आए। तो अगस्त की ही PDF जो Monthly Pdf बनेगी उसके लास्ट में इन क्वेश्चंस को डाल देंगे जो अगस्त वाले हैं, जिसमें स्पेसिफिकली लिखा हुआ है कि अगस्त। 1969 में ministry of education government of India ने इंस्ट्रक्शन जारी किए थे कि सेंट्रल और स्टेट लेवल पर संस्कृत डे मनाया जाएगा। एक क्वेश्चन ये है सही अगस्त का, इसको भी PDF में लास्ट में हम डाल देंगे, ठीक है, सेम ऐसे ही ये दो क्वेश्चन है ऐसे। Which organisation observed its its fortieth foundation day on August 25 2023? 25 अगस्त 2023 को किस संगठन ने अपना चालीसवां स्थापना दिवस मनाया? सही आंसर ऑप्शन डी है C dot. Centre for development of telematics यानी कि सी डॉट, जो कि एक premier telecom research and development centre है, department of telecommunication ministry of communication government of India के तहत इसका फोर्टीथ फाउंडेशन डे 25 अगस्त 2023 को मनाया गया और ये फाउंडेशन इवेंट जो है इनोग्रेट किया गया देव सिंह चौहान द्वारा, जो कि minister of state for communications government of India हैं। चौहान ने सी डॉट का enterprise security operation centre E S O C को भी इनोग्रेट किया है C dot campus new Delhi में। साथ ही त्रिनेत्र को भी लॉन्च किया है। त्रिनेत्र क्या है? ये कई सारे जो सिक्योरिटी सिस्टम्स हैं उनका कॉम्बिनेशन है। सिक्योरिटी सिस्टम जैसे security information and event management, security orchestration and automated response, data loss prevention, user and entity and behaviour analytics, multi source threat intelligence, इन सभी का एक कॉम्बिनेशन है। तो ये twenty four seven real time extendable cyber security status and detection and resolution of cyber threats provide कराता है।
सी डॉट के chief executive officer Rajkumar Upadhyay हैं। How many crore rupees did the Defence Acquisition Council DAC approve for enhancing the operational capabilities of the armed forces? रक्षा अधिग्रहण परिषद ने सशस्त्र बलों की प्रचालन क्षमताओं को बढ़ाने के लिए कितने करोड़ रुपए के प्रस्तावों को स्वीकृति दी? सही आंसर ऑप्शन सी है 7800 करोड़ रुपीस। आपको जानना चाहिए डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, इसकी मीटिंग हाल ही में हुई है अंडर चेयरमैनशिप ऑफ रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। इन्होंने 7800 करोड़ रुपए के जो कैपिटल एक्विजिशन प्रपोजल है उनको एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी जो है प्रोवाइड कराई है, यानी कि इतने का बाय करेंगे ये लोग ना डिफेंस में। तो इससे क्या होगा, जो इंडियन एयरफोर्स की एफिशिएंसी वो बढ़ेगी और इसके तहत ये जो है electronic warfare suite on M I seventeen V five helicopters, इसको भी इंस्टॉल करेंगे, प्रोक्योर करेंगे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड से। The Ministry of Heavy Industries has designated which entity as the independent engineer for the PLI ACC scheme? भारी उद्योग मंत्रालय ने PLI ACC योजना के लिए किस इकाई को स्वतंत्र अभियंता के रूप में नामित किया? सही आंसर ऑप्शन है इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज ने जो है thirty gigawatt thirty gigawatt hours की कैपेसिटी बिल्ड करने के लिए तीन कंपनीज को चुना। एक तो है Ola cell technologies private limited, ACC energy storage private limited और Reliance new energy battery storage limited. साथ ही भी कहा है कि 2030 तक 50 गीगावाट आवर का प्रोडक्शन करने के लिए हम जो है अनदर 20 गीगावाट आवर जो है किसी कंपनी को देने के लिए प्रोसेस में है। तो ये जो पूरा कार्य दिया गया है इन तीनों ही कंपनीज को, तीनों ही बेनिफिशरीज को, इसको मॉनिटर कौन करेगा? इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड, इसलिए इसे इंडिपेंडेंट इंजीनियर नियुक्त किया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज ने आपको बता दें production linked incentive PLI scheme launch की थी for advanced chemistry cell battery storage जून 2021 में, ताकि देश भर में 18,100 करोड़ रुपए की लागत से giga scale ACC manufacturing facilities setup की जा सके। द बुक सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास is a compilation of speeches delivered by which eminent leader? सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास पुस्तक किस लीडर द्वारा दिए गए भाषणों का संकलन है? सही आंसर ऑप्शन ए है नरेंद्र मोदी। पहले वाली फोटो तो ऐसे लगी है रविन्द्रनाथ टैगोर। देखिए union minister for information and broadcasting, youth affairs and sports Anurag Thakur और मध्य प्रदेश चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान, इन्होंने सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास इस बुक के दो वॉल्यूम लॉन्च किए हैं। इसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जो सेकंड टर्म रहा, इसमें जो भी उन्होंने स्पीचेस दी हैं जून 2020 से मई 2021 और जून 2021 से मई 2022 के बीच में, उनको लॉन्च किया गया है भोपाल में। इनको कंपाइल किया है ministry of information and broadcasting के तहत आने वाले पब्लिकेशन डिवीज़न के द्वारा।
Which organisations collaborated to create the comic book Let's Move Forward? Comic book Let's Move Forward किन संगठन द्वारा तैयार की गई है? सही आंसर ऑप्शन डी है एनसीईआरटी एंड यूनेस्को। देखिए Union Education and Skill Development and Entrepreneurship Minister Dharmendra Pradhan, इन्होंने एक नोवल कॉमिक बुक लॉन्च किया जिसका टाइटल है लेट्स मूव फॉरवर्ड। इस बुक को लॉन्च किया गया है National Council of Education Research and Training NCERT and UNESCO New Delhi के एफर्ट्स के द्वारा। आपको बता दें इस बुक में जो है School Health and Wellness Programme SHWP के बारे में बताया गया है। SHWP Ayushman Bharat campaign जो कि अप्रैल 2018 में लॉन्च किया गया था, इसके तहत ये एक इनिशिएटिव है Ministry of Education and Ministry of Health and Family Welfares का। इसके तहत इसका मकसद ये है कि हेल्थ एजुकेशन कैसे प्रिवेंट, कैसे डिजीज से बचा जा सकता है, कैसे हेल्थ सर्विसेज को एक्सेस कर सकते हैं, इसके बारे में लोगों को नॉलेज प्रोवाइड कराना। Which metro will replace steel third rail with composite aluminium? कौन सी metro rail steel third rail को कंपोजिट एल्यूमिनियम से बदलेगी? सही आंसर ऑप्शन सी है कोलकाता मेट्रो। देखिए कोलकाता मेट्रो रेलवे जल्द ही London, Moscow, Berlin, Munich, Istanbul यहाँ की जो मेट्रोज़ हैं इन्हीं के पार आ जाएगी, at par with these metros, यानी कि इन्हीं के लेवल पर आ जाएगी, क्योंकि जल्द ही ये अपने जो जो बार है, जो रेल बार है, है ना, उसको स्टील के जो रेल बार है उसको एल्यूमिनियम कंपोजिट एल्यूमिनियम से बदल देगी। देखिए यहाँ पर लिखा है third rail is a live rail that provides electric power to a train through a conductor placed outside the rails. तो अब कोलकाता मेट्रो ने डिसाइड किया है कि हम कंपोजिट एल्यूमिनियम यूज़ करेंगे, composite aluminium third rail use करेंगे अपने सभी कॉरिडोर्स के लिए। कोलकाता मेट्रो में अभी तक जो पावर दी जाती है ना वो स्टील थर्ड रेल के द्वारा दी जाती है। मैं भी आपको दिखाऊंगा रेल का मतलब क्या है। रेल का मतलब एक बार होता है, बार यानी कि एक जैसे ईंट होती है ना, इस तरह का एक बार समझ सकते हैं, कोई छड़ी को भी बार कहते हैं। तो देखिए थर्ड रेल करंट कलेक्टर जो होता है ये स्टील का बना होता है और जो मेट्रो का रेक है उस पर ये फिट रहता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिसिटी जो है कैच करता है थर्ड रेल से और वो जो है ट्रेन को सप्लाई की जाती है। तो पिछले चालीस सालों से जो कोलकाता मेट्रो रेलवे है इसमें जो ये थर्ड रेल बना हुआ है ये स्टील का बना हुआ है। तो अब इसमें क्या करेंगे, ये कंपोजिट एल्यूमिनियम को यूज़ करेंगे ताकि मेंटेनेंस घट सके, है ना, मेंटेनेंस ज़्यादा ना रखनी पड़े, लाइफ साइकिल कॉस्ट भी इसकी घट सके और जो पेंटिंग का खर्चा जो आता है हर पाँच साल में वो भी बच सके।
कोलकाता मेट्रो रेलवे आप सभी मेट्रो रेलवे आप सभी जानते हैं इंडिया का फर्स्ट मेट्रो है, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को लॉन्च किया गया था। देखिए यहाँ पर देखिए आप, पहले वाली फ़ोटो छोड़िए, दूसरे वाली में देखिए, ये देख रहे हैं आप जो येलो कलर की पूरी एक बार लगा हुआ है, इसे बोलते हैं थर्ड रेल। तो ये जो है इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कराती है, पावर सप्लाई देती है ट्रेन को। आगे इंसुलेटर भी हैं, तो यहीं से एक रोड कनेक्ट रहती है उसमें ट्रैक के साथ। ऊपर भी देख सकते हैं आप, येलो कलर की जो है थर्ड रेल है, थर्ड रेल बोलते हैं इसको, रेल मतलब bar type. India and which country have signed a memorandum of understanding to boost cooperation in civil aviation. Bharat किस देश ने नागरिक उड्डयन में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है न्यूजीलैंड। देखिए government of India and government of New Zealand ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है, जिसके तहत ये सिविल एविएशन में जो सहयोग है उसको बढ़ाएंगे, जैसे कि नई नए रूट्स की शेड्यूलिंग करना, code share services, traffic rights and capacity entitlement. एक और करंट अफेयर जानिएगा इंटरनेशनल, इंडिया और बांग्लादेश ने फिफ्थ एनुअल डिफेंस डायलॉग हाल ही में ढाका में कंडक्ट किया है। इस मीटिंग को को चेयर किया गया डिफेंस सेक्रेटरी गिरिधर अरमने और इनके जो बांग्लादेशी काउंटर पार्ट हैं लेफ्टिनेंट जनरल वकीर उज जमान के द्वारा। इस तरह क्वेश्चन पूछ लेते हैं एग्जाम में ना, कई बार देखा मैंने बैंक एग्जाम में भी जो ये डायलॉग होते हैं ना कि फिफ्थ एनुअल डिफेंस डायलॉग या थर्ड डायलॉग, इस तरह के पूछ लेते हैं क्वेश्चन। जनरली देखने से लगता है कि ऐसे नहीं पूछ पाएगा, ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा। Which state possesses the largest number of minor irrigation MI schemes in the country? देश में सबसे अधिक लघु सिंचाई योजनाएं किस राज्य में है? सही आंसर ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। देखिए ministry of Jal Shakti, department of water resources, river development and Ganga rejuvenation, इन्होंने sixth census on minor irrigation schemes report जारी की है। इसमें बताया गया है कि देश भर में 23.14 मिलियन माइनर इरिगेशन स्कीम्स हैं, जिनमें से 21.93 मिलियन ग्राउंड वाटर स्कीम है, वहीं 1.21 मिलियन सरफेस वाटर स्कीम्स हैं। यानी कि ज़्यादा केस कौन सी है? ग्राउंड वाटर 94.8%, और सरफेस वाटर स्कीम कितनी है? 5.2%। अगर हम largest number of minor irrigation schemes की बात करें हमारे देश में तो ये उत्तर प्रदेश में, इसके बाद महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और फिर तमिलनाडु। अगर हम ग्राउंड वाटर स्कीम्स की बात करें तो इसमें भी उत्तर प्रदेश लीडिंग स्टेट है, फिर महाराष्ट्र है, फिर मध्य प्रदेश है, फिर तमिलनाडु और फिर तेलंगाना है। अगर हम service water surface water schemes की बात करें तो इसमें सबसे अग्रणी महाराष्ट्र है, फिर कर्नाटक, फिर तेलंगाना, फिर उड़ीसा, फिर झारखंड। ग्राउंड वाटर स्कीम्स में dug wells, shallow tube cell tube wells, medium tube wells, deep tube wells, ये सभी आते हैं, जबकि सरफेस वाटर स्कीम्स में surface flow and surface lift schemes आती हैं।
साथ ही ये भी बताया गया कि ये तो सिक्स्थ माइनर इरिगेशन सेंसस है, जो फिफ्थ सेंसस यूज़ की गई थी तो उससे अगर हम अब कंपेयर करें तो 1.42 मिलियन एम आई स्कीम्स में जो है इंक्रीज देखने के लिए मिला है। नेशनल लेवल पर ग्राउंड वाटर और सरफेस वाटर स्कीम्स में 6.9% एंड 1.2% रेस्पेक्टिवली इंक्रीज देखने के लिए मिला है। एम आई स्कीम्स में सबसे ज़्यादा जो शेयर है डग वेल्स का है, उसके बाद शैलो ट्यूब वेल्स, फिर मीडियम ट्यूब वेल्स, फिर deep tube wells. Maharashtra leading state है डग वेल्स में, surface flow and surface lift schemes में। उत्तर प्रदेश, कर्नाटक या पंजाब, ये तीन लीडिंग स्टेट्स हैं shallow tube wells, medium tube wells and deep tube wells respectively. यानी कि शैलो ट्यूब वेल्स में उत्तर प्रदेश है, मीडियम ट्यूब वेल्स में कर्नाटक है, डीप ट्यूब वेल्स में पंजाब है। जो ज़्यादातर एम आई स्कीम्स हैं ये प्राइवेट ओनरशिप के तहत हैं, ये आपको जानना चाहिए। ग्राउंड वाटर स्कीम्स, इसमें प्राइवेट एंटिटीज़ के पास 98.3% ओनरशिप है, वहीं सरफेस वाटर स्कीम्स में 64.2% प्राइवेट ओनरशिप है। अच्छा, अगर हम इंडिविजुअल बात करें तो अगर हम इंडिविजुअली ओन्ड स्कीम की बात करें तो 18.1% जो एम आई स्कीम्स हैं ये इसकी ओनर महिलाएं हैं। तो ये रिपोर्ट भी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा इस रिपोर्ट जारी की गई है। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Polish sportswoman Iga Swiatek plays which sport? Tennis. Which state has the Bhagirathi eco sensitive zone? Uttarakhand. Where is Naki Lake located? Srinagar, J and K. When is the International Day of the Victims of Enforced Disappearance observed? August 30. The ISRO describes Aditya L1 as the first space-based Indian mission to study the sun. Here, what does L stand for? Lagrange. आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है, इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। Where is the International Day for People of African Descent celebrated? Amit Shah inaugurated National Security Strategy Conference 2023 in which city? PM Modi recently met with Guru Dayanidhi Das, who is the head of ISKCON in which country? किस कंट्री में इस्कॉन के हेड हैं? After being held in Chennai and Pune, the third and final event of Vitasta Culture Festival held in which city? Which country's Geoffrey Emmanuel marked his debut in the Malaysian Superbike Championship 2023 with podium finishes in both the races astride a Honda CBR 250 machine at the Sepang? इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य से बताइएगा। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, आप हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.